गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके प्यारे से YouTube channel study circle 2.0 में। सो, कैसे हैं दोस्तों आप लोग? आई होप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और सभी का स्टडी भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त चल रहा होगा, ठीक है। एग्ज़ाम बिल्कुल करीब है, बस पढ़ते रहिएगा, बिल्कुल भी मत रुकिए, ठीक है ना। जो भी प्रोवाइड किया जा रहा है important questions, physics, chemistry, math, जिसके भी आपको जो चीज़ मिल रहा है चैनल पे बढ़िया से पढ़िएगा। और आज दोस्तों आपका जो Applied Mathematics में डिफरेंशिएशन है वो कंप्लीट हो जाएगा, बस केवल एक बचेगा, वो भी आपका फर्स्ट प्रिंसिपल से, यानी दोस्तों आपका हम कह सकते हैं प्रथम सिद्धांत से। तो वो मैं किसी एक lecture में आपका टोटल कब जो है कंप्लीट करा दूंगा। अगर मैंने एक घंटे का lecture बना दिया तो उसमें कवर हो जाएगा, या फिर मैं आपका तीस तीस से चालीस चालीस मिनट का दो lecture बना दूंगा तो उसमें आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। और डिफ्रेंशिएशन में दोस्तों अगर मैं बात करूं तो हमारा चल रहा है सक्सेसिव डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। और सक्सेसिव डिफ्रेंशिएशन का ये दोस्तों आपका लास्ट lecture है आज। आज आपका सक्सेसिव डिफ्रेंशिएशन टोटल कंप्लीट हो जाएगा। कल हमने एक नेक्स्ट टाइप जो दोस्तों पढ़ा हुआ था जिसमें हमें एक्स की भी वैल्यू देता था, वाई की भी वैल्यू देता था, तब हमसे क्या था d two y upon d x two या फिर d cube y upon d x cube, ऐसी कुछ वैल्यूज़ पूछता था, ठीक है ना। तो उसी तरीके से आज हम भी जो है कुछ क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। एक से दो क्वेश्चंस आज भी करने वाले हैं, ये भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, यदि x is equal to a bracket के अंदर वन माइनस कॉस थीटा अगर आपको गिवन हो तो दोस्तों आपको वैल्यू निकालना है y इज इक्वल टू, अभी सॉरी रुकिए पहले थीटा प्लस क्वेश्चन पहले मुझे थोड़ा सा नोट करने दीजिए पहले। ये आपका देखिए क्वेश्चन दिया है, x बराबर इतना हो, y बराबर इतना हो, तो आपको दोस्तों वैल्यू निकालना है थीटा बराबर पाई बाई टू पर, और किसका d two y upon d x two का, और कितना आना चाहिए आपका माइनस का वन अपॉन ए आना चाहिए। मतलब थोड़ी देर के लिए इसको पहले छोड़ देते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन कह ये रहा है कि अगर x की वैल्यू इतनी हो, y की वैल्यू इतनी हो, तो d two y upon d x two आप लोग इतना निकालिए, कितने पर, थीटा बराबर पाई बाई टू, यानी आंसर जब आपका आ जाए तो थीटा की जगह पाई बाई टू रख देना और आप इतना प्रूव कर देना, ये क्वेश्चन में कहा गया है। तो करना क्या होगा, सबसे पहले इसका डिफ्रेंशिएशन करना होगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करना होगा। यहाँ से हमें d x upon d theta मिल जाएगा, यहाँ से d y upon d theta मिल जाएगा, फिर हम d y upon d theta में भाग दे देंगे d x upon d theta का, तो हमें d y upon d x मिल जाएगा। और d y upon d x का हम जब एक बार फिर से डिफ्रेंशिएशन कर देंगे तो हमें इतना मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो करते हैं स्टार्ट, हम पहले का सबसे पहले करते हैं दोस्तों डिफ्रेंशिएशन। तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, देखिए x बराबर हमें गिवन है a वन माइनस कॉस थीटा। तो यहाँ से लिख लीजिए differentiation with respect to x. तो यहाँ से हो जाएगा दोस्तों डी एक्स। अब देखिए आपका एक्स के रिस्पेक्ट में नहीं हो रहा है, सॉरी आपका थीटा के रिस्पेक्ट में हो रहा है, थोड़ा सा ध्यान देना, आपका थीटा के रिस्पेक्ट में हो रहा है, ठीक है, एक्स के रिस्पेक्ट में नहीं हो रहा है दोस्तों, ये थीटा के रिस्पेक्ट में आपका हो रहा है, ठीक है, क्योंकि पीछे हम एक्स के रिस्पेक्ट में करते चले आए तो थोड़ा सा उसमें आपका हैबिट बना हुआ है, तो यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना, डिफ्रेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू हमें थीटा करना है, तो यहाँ से d x upon d theta हो जाएगा और यहाँ से हो जाएगा डी अपॉन डी थीटा और किसका a one minus cos theta, इसका करना है। तो ये अचर पद है बाहर कर दिया। अब देखिए आपका वन का ज़ीरो और कॉस थीटा का हो जाएगा माइनस का साइन थीटा, यानी ये आपका प्लस हो जाएगा इस तरीके से। तो ये आपका आ गया d x upon d theta का वैल्यू, ओके, यानी कि हम कह सकते हैं ए साइन थीटा। कोई प्रॉब्लम किसी को? D x upon d theta का आपका वैल्यू आ चुका है दोस्तों। कितना आ चुका है आपका? आपका दोस्तों वैल्यू आ चुका है ए साइन थीटा। कितना आ चुका है दोस्तों? आपका आ चुका है ए साइन थीटा। अब इसी तरीके से आपको करना क्या है, जो दूसरा वैल्यू आपका दिया है वाई बराबर a theta plus sine theta, okay, और ये ए आपका बाहर था ना, सॉरी ए आपका बाहर था, तो इसको मैं क्या करता हूँ थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिए, ब्रैकेट गलत जगह लग गया, ये देखिए ऐसे था, ठीक है, ए आपका बाहर है, ये इस तरीके से लिखिए थोड़ा सा। तो यहाँ से फिर से लिखिए differentiation with respect to theta ना कर, एक्स ना करके थीटा करना है, ठीक है, ये थीटा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो यानी डी अपॉन डी थीटा और ये वाई है तो वाई आ जाएगा। अब देखिए यहाँ से क्या होगा, डी अपॉन डी थीटा और ये ए आपका बाहर थीटा प्लस साइन थीटा, इस तरीके से था, ठीक है, ये अब आपका करेक्ट हुआ। तो ये सेम रखिए, इसका कर दीजिए, ए आपका अचर पद है तो ये बाहर हो गया, थीटा का वन करेंगे, जिसकी रिस्पेक्ट में करते हैं उसका डिफ्रेंशिएशन एक होता है, तो एक्स का करते थे एक्स के रिस्पेक्ट में तो वन होता था, थीटा के रिस्पेक्ट में थीटा का एक होगा, प्लस साइन थीटा का हो जाएगा दोस्तों कॉस थीटा, साइन थीटा का कॉस थीटा, ओके, समझ रहे हैं ना इतना। और ए था तो ए आपका बाहर हो गया, यहाँ से वैल्यू आ चुका है d y upon d theta का, तो ये वैल्यू आपके पास d y upon d theta का था और ये आपके पास d x upon d theta का वैल्यू था, करेक्ट। कोई प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। अब आपको दोस्तों क्या करना, इसमें भाग दे देना इसका, तो जब भाग दे देंगे तो यहाँ से हमें d y upon d x का वैल्यू मिल जाएगा। देखिए मैंने डायरेक्ट किया है, अब जब आप इसमें इसका भाग दे देंगे तो थीटा से थीटा कैंसिल हो जाएगा और ये वैल्यू आपका आ जाएगा यहाँ पे a one plus cos theta और बटे में आ जाएगा ए साइन थीटा। क्या आपको दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है। ए से ए काटिए, आपका बचा दोस्तों वन प्लस कॉस थीटा और बटे में आपका बचा साइन थीटा और ये बराबर है आपका दोस्तों d y upon d x की, ठीक है। तो अब क्या करना है, अब ये देखिए d y upon d x आपने फाइंड कर लिया, अब आपको निकालना है दोस्तों d two y upon d x two.
ये निकालना, यानी एक बार डिफ्रेंशिएशन आपको और करना है इसका एक्स के रिस्पेक्ट में, समझ रहे हैं। तो दोस्तों इतना ही आप लोगों का क्या था, वैल्यू यहाँ पे आया हुआ था d y upon d x का। देखिए अभी जस्ट आपने इतना वैल्यू कैलकुलेट करा है, अब हम इसको नेक्स्ट पेज में जो है सॉल्व कर रहे हैं। तो फिर से है दोस्तों, अब हमें यहाँ d two y upon d x two निकालना है, तो हम फिर से differentiation with respect to x कर देंगे, ठीक है। अब हमें एक्स के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, तो यहाँ से हो जाएगा दोस्तों डी टू वाई अपॉन में डी एक्स टू, और यहाँ से लग जाएगा आपका डी अपॉन डी एक्स और वन प्लस कॉस थीटा बटे में साइन थीटा। ओके, अब इसका दोस्तों आप अंश बटे हर से कर दीजिए, तो जब इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आपका जो हर है वो सेम रहेगा, यानी साइन थीटा, अंश का करेंगे तो ज़ीरो और माइनस का साइन थीटा। ओके, माइनस ऊपर का सेम करना यानी वन प्लस कॉस थीटा और साइन थीटा का हो जाएगा कॉस थीटा। ओके, और दोस्तों देखिए आप यहाँ थीटा का भी करना है तो इंटू में आप यहाँ से कर दीजिए डी थीटा बटे डी एक्स इंटू में थीटा का भी करेंगे ना, और आपका साइन थीटा है तो यहाँ से हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। आपने हर का स्क्वायर कर दिया, या मैं कहूँ आपने सेकंड टर्म का स्क्वायर कर दिया। ओके, अब यहाँ से ये निकल करके आ जाएगा माइनस का साइन स्क्वायर थीटा, और देखिए यहाँ से कितना आ जाएगा। अब देखिए मैं कॉस थीटा का मल्टीप्लाई करा रहा हूँ वन में, तो माइनस का कॉस थीटा, कॉस थीटा का कॉस थीटा से तो माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा, और ये इंटू में d theta upon d x आपका लिखा हुआ है, तो इसको हम ऐसे का ऐसा ही लिखा रहने देते हैं, और बटे में साइन स्क्वायर थीटा। ओके, अब देखिए ये साइन स्क्वायर थीटा, ये कॉस स्क्वायर थीटा, अगर माइनस कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से आ जाएगा sine square theta plus cos square theta, और ये माइनस का कॉस थीटा आपका बचा हुआ है तो मैंने ये लिख दिया साइन स्क्वायर थीटा लिख दीजिए। देखिए अभी हम इसका वैल्यू लिख जो है यहाँ से लिख लेंगे दोस्तों, d theta upon d x. थोड़ा सा इसको पहले सॉल्व कर लें। देखिए ये वन हो गया और ये बचा minus one minus cos theta but बटे sine square theta into d theta upon d x. ठीक है, अब दोस्तों आप चाहें तो यहाँ से वैल्यू रख सकते हैं। देखिए आप यहाँ से दोस्तों वैल्यू रख सकते हैं d theta upon d x का, तो ये देखिए आपका वैल्यू कहाँ से निकलेगा, d theta upon d x. चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये रहा आपका d theta upon d x का वैल्यू। देखिए ये रहा आपका d theta upon d x का आपको निकालना, ये दिया है d x upon d theta, but आपको निकालना है d theta upon d x. तो बाद में पूरा सॉल्व होकर कितना आया था, ये आया था d x upon d theta यानी ए साइन थीटा। तो d theta upon d x का वैल्यू कितना होगा, उल्टा, यानी one upon a sine theta. ठीक है, one upon a sine theta. तो चलिए यहाँ रख देते हैं, ये हो जाएगा माइनस वन माइनस का कॉस थीटा बटे साइन स्क्वायर थीटा, और इंटू में कितना हो जाएगा one upon a sine theta. ठीक है, इतना आई हो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए अब दोस्तों आपको करना क्या था, क्वेश्चन में कुछ बोला था उसने, क्वेश्चन में क्या बोला था, अगर आप चाहें तो थोड़ा सा मैं कॉमन ले लूँ, यहाँ से माइनस कॉमन ले लूँ दोस्तों यहाँ से, तो यहाँ से हो जाएगा वन प्लस कॉस थीटा बटे sine square theta into one upon a sine theta. क्या इतना समझ में आ गया? अब दोस्तों जो वैल्यू आपको निकालनी थी ना d two y upon d x two की, वो आपको थीटा बराबर पाई बाई टू पर निकालनी थी। कितने पर निकालनी थी? थीटा बराबर पाई बाई टू पर। तो यही थीटा बराबर पाई बाई टू अब आपको यहाँ पे यूज़ कर लेना है, थीटा बराबर पाई बाई टू। तो यहाँ से हो जाएगा माइनस वन प्लस कॉस नब्बे बटे में हो जाएगा दोस्तों साइन नब्बे का होल स्क्वायर, ठीक है, और इंटू में हो जाएगा ए अपॉन साइन नब्बे पाई बाई टू। तो यहाँ कॉस नब्बे का वैल्यू ज़ीरो होता है, ठीक है ना, कॉस नब्बे का वैल्यू ज़ीरो, तो ये आपका वन बचा, माइनस का वन हो गया। और देखिए अपॉन अगर हम देखें, थोड़ा सा आपको दिख रहा है कि नहीं, मैं थोड़ा मैं देख लूँ। देखिए साइन नब्बे, तो साइन नब्बे का वैल्यू एक, यानी एक का स्क्वायर इंटू ए, और यहाँ साइन नब्बे, तो साइन नब्बे का वैल्यू एक होता है, ठीक है ना, समझ गए। तो यानी माइनस का आपका यहाँ पर आ जाएगा ए, ये ही तो आएगा आपका d two y upon d x two का वैल्यू, और शायद यही तो आपको प्रूव करा रहा था। तो ये देख लीजिए आप लोग, d two y upon d x two का वैल्यू माइनस का वन अपॉन ए, बिल्कुल करेक्ट है। देखो ये आपका वैल्यू था, यही हमने जो है कैलकुलेट करा है, कुछ भी हमने यहाँ पे दोस्तों जो है अलग नहीं किया हुआ, तो ये थोड़ा सा आपको समझना है, ठीक है ना। चलिए तो ये क्वेश्चन आप थोड़ा सा नोट करिए, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं किया दोस्तों हम लोगों ने, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमने कुछ भी अलग से नहीं किया हुआ। देखिए पहले हमने क्या करा, जो पहला दिया था उसका हमने थीटा के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन किया तो हमारे पास इतना आ गया। फिर हमारे पास जो दूसरा दिया था उसका हमने डिफ्रेंशिएशन किया तो हमारे पास ये आ गया। फिर हमने दोस्तों क्या करा, d y upon d x का वैल्यू निकाला, तो इसमें हमने भाग दे दिया इस वाले टर्म का। ये देखिए तो आपके पास क्या हुआ दोस्तों, यहाँ से देखिए आपके पास d y upon d x आ गया, d y upon d x आपका ये इतना आ गया था ना, ये वाला, ठीक है, इतना आपके पास आ गया था। और फिर आपको इसका जो है d two y upon d x two निकालना था, ये देखिए d two y upon d x two, तो आपका क्या करना था, इसका एक बार डिफ्रेंशिएशन और करना था पूरे टर्म का, तो फिर वो मैंने यहाँ पे कर दिया। आप लोग देख लीजिए यहाँ पे पूरा का पूरा डिफ्रेंशिएशन मैंने करा हुआ है फर्स्ट अपॉन सेकंड से। तो पूरा क्वेश्चन आप देखिएगा, बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है, कहीं भी डाउट हो कमेंट करिए तुरंत ही, ठीक है ना। चलिए तो ये आपका कंप्लीट हो गया ये वाला क्वेश्चन, ओके। तो आई होप ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। चलिए दोस्तों, चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज की लास्ट क्वेश्चन की ओर, ठीक है। आपका आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो क्या दिया गया है तो देख लीजिएगा, और इसके बाद ये आपका कंप्लीट हो जाएगा और बचेगा केवल एक डिफ्रेंशिएशन आपका, वो भी फर्स्ट प्रिंसिपल से। तो क्वेश्चन है आपका x is equal to a cos t plus log tan t by two, ठीक है ना। और एक वैल्यू दोस्तों आपको और गिवन है, y is equal to a sine t, okay. तो आपको दोस्तों डी टू वाई बटे में है डी एक्स टू, इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है, ठीक है। ये दो वैल्यू आपको गिवन है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, वैसा का वैसा, बस कैलकुलेशन आप पर है, आप किस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। D x upon d t यहाँ निकाल लीजिए, D y upon d t निकाल लीजिए, फिर d y upon d t में भाग दे देना d x upon d t का, तो d y upon d x आ जाएगा। एक बार डिफ्रेंशिएशन कर देना तो आपका कितना आ जाएगा, आपका दोस्तों आ जाएगा d two y upon d x two, okay. चलिए तो फिर हम इसको कैलकुलेट करना शुरू करते हैं। पहले वाले को पहले मैं सबसे पहले करता हूँ, तो मैं इसको करता हूँ दोस्तों, देखिए यहाँ पर लिखेंगे हम लोग x is equal to a cos t plus log tan t by two, इतना आपका दिया था, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे differentiation with respect to t। अब हम टी के रिस्पेक्ट में करेंगे, किसके रिस्पेक्ट में, टी, क्योंकि यही दोनों में स्वतंत्र चर आपका दिया, इसमें भी और इसमें भी। तो यहाँ से दोस्तों कितना आएगा, देखिए ये आपका पहला हो गया, ये दूसरा, तो पहले का कर रहे हैं ना, इस वाले का, तो यहाँ से हो जाएगा डी अपॉन डी टी और ये एक्स, यहाँ होगा डी अपॉन डी टी, ये हो जाएगा ए, यहाँ हो जाएगा cos t plus log tan t by two. अब देखिए कहाँ लगाना है मुझे ब्रैकेट, यहाँ लगाना, ओके। तो अब कर दीजिए इसका डिफ्रेंसिएशन, बिल्कुल इजी है। एक को मैंने बाहर रख लिया, कॉस टी का माइनस साइन टी, ठीक है ना। और थोड़ा सा हाँ क्वेश्चन सही मैंने नोट करा है, या थोड़ा सा मैं चेक कर लूँ, यहाँ टी बाई टू तो नहीं है दोस्तों, थोड़ा सा नहीं है। चलिए कॉस टी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट लिखा था, तो कॉस टी का हो गया साइन टी, ये मैंने बाहर करा, प्लस ये हो गया लॉग एक्स, तो लॉग एक्स का हो जाएगा वन अपॉन एक्स यानी कि tan t by two, correct. इसके बाद मैंने लॉग एक्स का कर लिया, अब मेरा बचा टेन एक्स का यानी कि टेन टी बाई टू का, तो कितना होगा सेक स्क्वायर एक्स यानी कि टी बाई टू, एक्स का आपका यहाँ अब टी बाई टू हो जाएगा। अब टेन एक्स का कर लिया, लेकिन एक्स आपका बचा है टी बाई टू, तो टी बाई टू का क्या होगा, और टी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो एक बटा दो तो अचर बाहर और टी का एक हो जाएगा, ओके। तो क्या आपको ये समझ में आ गया इतना? बिल्कुल ईजी था दोस्तों, कुछ भी नहीं था इसमें, इस क्वेश्चन में आप लोगों का कुछ भी नहीं था, बिल्कुल ईजी था। अब देखिए एक यहाँ से हमारा हो जाएगा माइनस का साइन टी, ओके, प्लस थोड़ा सा यहाँ ध्यान देना, देखिए ये दो है तो मैं दो को एक आपका आगे कर लेता हूँ, एक बटा दो हो गया। अब देखिए थोड़ा सा यहाँ ध्यान देना, मैं एक एक करके समझाता हूँ। देखिए नीचे साइन टी बाई टू है तो टेन टी बाई टू है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ साइन बटे कॉस, यानी साइन टी बाई टू, और बटे में कॉस करना है तो कॉस ऊपर पहुँच जाएगा, यानी कॉस टी बाई टू। अब बचा है आपका sec square t by two, तो ये ऊपर था तो मैं इसको लिख सकता हूँ वन अपॉन नीचे कर सकता हूँ दोस्तों cos square t by two. क्या आपको इतना समझ में आ गया? क्या आपको इतना समझ में आ गया दोस्तों, बताइए मुझे। अब देखिए कॉस टी बाई टू से एक कॉस टी बाई टू यहाँ कट जाएगा, तो यहाँ से बचेगा माइनस का साइन टी, और ये ए आपका बाहर है, प्लस अब देखिए नीचे बन गया two sine A into cos A, यानी कि वन अपॉन साइन ए। अब साइन टू ए नहीं करेंगे, साइन ए करेंगे दोस्तों, और वो आपका रहेगा केवल और केवल टी, क्योंकि आपने साइन टू एक्स का फॉर्मूला पढ़ा है टू साइन एक्स, जिसमें बटे नहीं होता था, लेकिन यहाँ बटे है मतलब एंगल आधा है, तो आपका साइन टी होगा। करेक्ट? क्या आपको इतना दोस्तों समझ में आ गया? चलिए अगर इतना समझ में आ गया तो आपने सारी चीज़ें यहाँ पे समझ ली। अब देखिए इसका इसमें गुणा करा दीजिए, माइनस का साइन स्क्वायर टी और प्लस ये वन बटे में आपका साइन टी, ये आपका दोस्तों बाहर ए रहा, ये आपका वैल्यू आ चुका है दोस्तों d x upon d t का, ठीक है ना। और काफ़ी ज़्यादा सर्दी होने की वजह से अब हाथ काम नहीं कर रहे हैं हमारे, हमारे हाथ बहुत ज़्यादा कोल्ड हो चुके हैं, इसकी वजह से पेन से लिखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है ना। तो इसको थोड़ा सा आप लोग दोस्तों क्या करिए, समझिए, d x upon d t आपका आ चुका है इज इक्वल टू ए और माइनस का sine square t plus one upon sine square t plus one upon आपका साइन टी, ठीक है, इतना आपका आ चुका है। और ये दोस्तों आपका हो गया किस चीज़ का वैल्यू। अगर आप इसको और सॉल्व करना चाहें तो और हो सकता है। देखिए अगर हम यहाँ फॉर्मूला खोलें, फॉर्मूला अगर हम खोलें तो यहाँ से हमारा कितना हो जाएगा, देखिए ये तो हमारा बाहर है one minus sine square t यानी कि कॉस स्क्वायर टी, तो ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर टी और बटे में साइन टी, तो इतना हम इसको कर सकते हैं, राइट। तो ये हमारी फाइनल वैल्यू हो जाएगी d x upon d t की। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखना, मैं यहाँ साइड में नोट कर दूँ अगर आप चाहें तो, डी एक्स अपॉन जो डी टी है इसका वैल्यू आपने कैलकुलेट करा है ए, और फिर आ गया कॉस स्क्वायर टी और बटे में है साइन टी, ठीक है ना। ये देखिए इतना कुछ वैल्यू आपका आ चुका है, थोड़ा सा इसको ध्यान देना, ये आपका डी एक्स का वैल्यू आ चुका है। अब दूसरा आपका क्या था दोस्तों, दूसरा था आपका ये रहा आपका ए साइन टी, तो इसका तो मैं डायरेक्ट यहीं पे कर दूं, देखिए बिल्कुल ईजी है। इसका हो जाएगा दोस्तों d y upon d t और ए साइन टी का हो जाएगा कॉस टी, हो जाएगा ना। और टी का तो टी के डिफरेंस में एक ही होगा, टी के रिस्पेक्ट में, ठीक है ना। तो ये आपका d y upon d t का वैल्यू आ चुका है। और ये जो आपका अभी जस्ट यहाँ मैंने कैलकुलेट करा था, देखिए इतना वैल्यू, ये आपका d x upon d t का वैल्यू है। अब आप निकाल दीजिए दोस्तों d y upon d x का वैल्यू, तो कितना आएगा, वाई वाला टर्म कौन सा, ये ऊपर वाला यानी ए कॉस टी, तो ए कॉस टी में भाग दे दीजिए आप लोग ए कॉस टी और बटे में कर दीजिए ये पूरा टर्म, तो कितना है a cos square t, cos square t और बटे में करना है साइन टी, तो मैं इसको डायरेक्ट ऊपर कर दूं, साइन टी जो है मैं डायरेक्ट ऊपर कर दूं दोस्तों। चलिए ये ए से तो ए गया, ए से ए गया, और ये देखिए एक कॉस से एक कॉस गया, बचा केवल टेन टी, ये हो गया d y upon d x. अब इसका आपको एक बार डिफरेंशिएशन और करना है, क्योंकि आपको फाइंड करना है d two y upon d x two, तो एक्स के रिस्पेक्ट में आपको करना पड़ेगा। तो कर दीजिए यहाँ पर differentiation with respect to x, ऊपर करेंगे हम लोग टी के और नीचे करेंगे एक्स के। तो यहाँ जब करेंगे तो ये तो हो जाएगा डी टू वाई, ओके, और अपॉन में हो जाएगा डी एक्स टू। क्या आपको दिख रहा है? मैं थोड़ा सा एक बार चेक कर लूँ। ओके, दिख रहा है दोस्तों। अब देखिए यहाँ जो आपका टेन टी है इसका हो जाएगा दोस्तों सेक स्क्वायर टी, लेकिन टी का आपको फिर से करना पड़ेगा, टी का एक नहीं होगा क्योंकि हम तो एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना। तो टी का हो जाएगा d t upon d x, यानी डी अपॉन डी एक्स मतलब एक्स के सापेक्ष, और टी का करना है तो साइड में टी को चिपका दो। तो ये आपका इतना दोस्तों कैलकुलेट होकर के आ चुका है। आई होप आप सभी को इतना समझ में आ गया होगा। अब करना क्या है, जो d t upon d x side में आया हुआ है इसका वैल्यू आपको फाइंड करना है। देखिए कहाँ से, यहाँ से d t upon d x निकालना है दोस्तों। तो d t upon d x अगर मैं यहाँ से निकालूंगा तो मैंने इसको चेंज करा है ना, d t upon d x उल्टा करा है तो ये भी उल्टा हो जाएगा, यानी कि साइन टी बटे एक a cos square t, sine t बटे ए कॉस स्क्वायर टी। देखिए मैंने इसको d t upon d x करा है तो ये भी उल्टा हो जाएगा ना, तो ये भी उल्टा हो गया। कितना है यहाँ रख दीजिए इसकी जगह, तो ये था दोस्तों आपका सेक स्क्वायर टी और into d t upon d x कितना है, साइन टी, साइन टी और बटे में कितना है, तो बटे में है दोस्तों आपका a cos square t, a cos square t, और ये हो गया d two y upon d x two. Okay, तो ये क्वेश्चन आपका आई होप कंप्लीट होने वाला है, ठीक है। अब देखिए कर क्या सकते हैं हम लोग, थोड़ा सा आगे अगर हम बढ़ें इसी में, अगर हम इसी में आगे बढ़ें तो सेक स्क्वायर टी को मैं लिख सकता हूँ one upon cos square t, यहाँ हो जाएगा साइन टी बटे में हो जाएगा ए कॉस स्क्वायर टी, कुछ इतना ही तो होगा दोस्तों। यानी कि यहाँ से हमारा आ जाएगा ए वन अपॉन ए, देखिए ये वन अपॉन ए हो गया। इसके बाद देखिए यहाँ साइन टी तो है तो मैंने साइन टी वैसे का वैसा लिख दिया साइन टी, ठीक है ना। और देखिए आपका यहाँ से अगर मैं देखूँ, अगर टेन मुझे बनाना हो तो मैं टेन भी तो बना सकता हूँ। एक सेकंड रुकिए, अगर मुझे टेन दोस्तों बनाना है तो मैं टेन भी बना सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर मैं चाहूँ तो टेन बना सकता हूँ। चलिए कोई बात नहीं, पहले मैं साइन बटे कॉस टी ही कर दूँगा आपके लिए, इसका मैं टेन बनाऊँगा। और यहाँ से मुझे कॉस स्क्वायर टी है मेरे पास, और यहाँ से भी एक कॉस स्क्वायर, कॉस स्क्वायर में से एक कॉस मिल जाएगा, तो ऊपर जा कर के बन जाएगा सेक क्यू टी। ओके, थोड़ा सा समझते हैं एक बार फिर से। आपका दिया था one upon cos square t into sine t बटे में ए कॉस स्क्वायर टी, यानी कि कॉस पे घात चार टी, ऐसा कुछ है आपके पास, कॉस पर पावर फोर टी है, तो कॉस पर पावर फोर टी का एक कॉस हमने इसके साथ भेज दिया ताकि हम टेन बना सकें, और तीन हमारे ये रहे जो कि ऊपर चले जाएंगे सेक के फॉर्म में, तो फाइनली बचेगा ए टेन टी और ये आपका सेक क्यू टी, ठीक है। अब मैंने यही बता दिया क्योंकि नेक्स्ट पेज में बताते तो फिर आपको और दिक्कत होती। तो ये हो जाएगा दोस्तों आपका जो है वैल्यू किसका, D two y upon D x two का कितना आया, एक बटा A tan t into sec यहाँ पर क्यू है, सेक क्यू टी। तो ये हो गया इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन और आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। सर्दी की वजह से थोड़ा सा जो लेख है मेरी वो चेंज हो चुकी है इस वीडियो में, ठीक है ना, मॉर्निंग का टाइम है इसलिए तो थोड़ा सा इसको आप देख लीजिए दोस्तों। उन्नीसवा क्वेश्चन है और आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो ये दोस्तों आपका जो डिफ्रेंशिएशन है ये ख़त्म होता है और आपको ध्यान में रखना एक डिफ्रेंशिएशन आपका बचा हुआ है फर्स्ट प्रिंसिपल से, यानी कि प्रथम सिद्धांत से, तो वो भी मैं आपको बहुत जल्दी बता दूंगा। आप चाहें तो अभी जस्ट बता दूंगा या फिर आप लोगों का मैं पहले स्पर्श रेखा तथा अभिलंब, उच्चिष्ट तथा निम्निष्ठ ये सारे चैप्टर्स खत्म कर दूं, उसके बाद आपको समझा दूंगा। जैसा आप चाहें कमेंट कर देना, वैसा आपके साथ हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो उन्नीसवां क्वेश्चन पूरा ले लीजिए। ये देखिए थोड़ा सा फास्ट हो गए हम लोग, ये देखिए स्क्रीनशॉट लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, ये देखिए फाइनली ओके। तो फिर चलिए दोस्तों मिले हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो कैसा लगा ज़रूर बता दीजिए, पसंद आया या नहीं आया, ठीक है ना। पसंद आया तो लाइक भी कर दीजिए और दोस्तों के साथ इसको जल्दी से शेयर कर दीजिए। ओके, तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।